कितनी चुनौती आप समझ रही है कि आप पार्टी से लड़ती तो कितना आसान होता, अब आप निर्दलीय लड़ रही है तो कैसा माहौल है?
देखिए, जब पार्टी ने सम्मान ही नहीं किया तो मैं उसकी बात क्या कहूँ। अगर टिकट देना ही, दे के छीनना था तो उसको वेटिंग में रख लेते, देते ही नहीं।
हरीश रावत जी सामने मैदान में हैं और भी प्रत्याशी हैं बीजेपी से भी, तो क्या लगता है कितने बराबर की टक्कर आपको लग रही है?
देखिए, मैं टक्कर की कहीं पर भी बात नहीं कर रही हूँ, मैं अपने संघर्ष कर रही हूँ।
sandhya जी संघर्ष करो, हम तुम्हारे साथ हैं। नारी के सम्मान में sandhya जी मैदान में।
लालकुआ विधानसभा की महिला का अपमान नहीं हुआ है, पूरी उत्तराखंड की महिला का अपमान हुआ है।
कौन जीतेगा उत्तराखंड?
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ नैना और आप देख रहे हैं news 31 uttarakhand का खास प्रोग्राम कौन जीतेगा उत्तराखंड। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं लालकुआं विधानसभा से निर्दलीय प्रत्याशी sandhya dalakoti जी। आइए इनसे बातचीत करते हैं और जानते हैं कि यहाँ पर किस तरीके का माहौल इस वक्त बना हुआ है और कैसी स्थिति है। सबसे पहले तो बहुत बहुत स्वागत है मैम आपका news 31 uttarakhand में।
Thank you.
Ma'am, बेटी दिवस के दिन आपको कांग्रेस ने टिकट दिया, लेकिन कुछ ही दिनों में आपसे टिकट वापस ले लिया गया और यहाँ पर हरीश रावत जी को टिकट दे दिया गया। इसको किस नजरिए से आप देख रही हैं सबसे पहले?
देखिए, सबसे पहले तो जिस तरह से राष्ट्रीय पार्टी ने मुझे टिकट दिया था और वो भी मुझे गिफ्ट के रूप में मिला हुआ था, बेटी दिवस का दिन था और दो दिन बाद 26 जनवरी के दिन 7 बजे मेरा टिकट काट दिया गया।
हम्म, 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 हम्म,
मैं पूछना चाहती हूँ, मेरी गलती क्या है?
हम्म,
मैं कांग्रेस पार्टी में 2002 से संगठन में काम कर रही थी और उस संगठन में मैंने, चाहे वो हमारे प्रदेश का संगठन हो, ब्लॉक का संगठन हो, चाहे ज़िले का संगठन हो, तो कर्मठता के साथ मैंने कार्य किया और बिना मेरे से कुछ बात पूछे ही इतना बड़ा डिसीजन ले लिया।
हम्म, जी। हम्म, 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 हम्म,
अगर टिकट देना ही, दे के छीनना था तो उसको वेटिंग में रख लेते, देते ही नहीं।
हम्म,
एक ये लालकुआं विधानसभा की महिला का अपमान नहीं हुआ है, पूरी उत्तराखंड की महिला का अपमान हुआ है और इसमें हमारी मातृशक्ति और युवा और बुजुर्गों का मुझे बहुत ज़्यादा आशीर्वाद मिल रहा है और सहयोग मिल रहा है।
हम्म, हम्म, हम्म। तो मैम, जिस तरीके से नारा लगाया जा रहा है कांग्रेस पार्टी में कि लड़की हूँ लड़ सकती हूँ, इसको लेकर आप क्या कहेंगी? क्या ये सिर्फ बातों में ही दिख रहा है, धरातल पर तो कहीं नजर नहीं आ रहा है?
देखिए, ये तो मेरे साथ खुद ही घटना घटी हुई है, जो लड़की हूँ लड़ सकती हूँ का नारा था और एक लड़की को टिकट देने के बाद दो दिन बाद ले लिया और वो आंसुओं में तब्दील हो चुका है और इससे आक्रोशित हर मातृशक्ति ने ये प्रण कर रखा है कि अब हम इस अपमान का बदला वोट के रूप में लेंगे।
हम्म, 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 हम्म। तो मैम, आपको क्या लगता है लालकुआं के जो विधायक हैं उन्होंने कितना काम लालकुआं की जनता के लिए किया है, कहाँ कमी आपको नजर आ रही है?
देखिए, जो पूर्व में हमारी भारतीय जनता पार्टी की यहाँ पर सरकार थी, अभी निवर्तमान समय में तो मैं ये कहना चाहती हूँ, उस समय उनने बड़े बड़े वादे किए थे, अच्छे दिन लाएंगे, दो करोड़ युवाओं को रोजगार देंगे, महिलाओं को सशक्त बनाएंगे, महंगाई कम करेंगे।
हम्म,
तो इसमें से एक भी कार्य पूरे नहीं हुए। हमारे युवा बेरोजगार हैं। और इस समय दो साल का कोविड का जो कार्यकाल था, उसमें जो युवा हमारे कई फैक्ट्रियों में काम करते थे वो भी अपने घर पे आ चुके हैं। और उसमें आदरणीय प्रधानमंत्री जी युवाओं से कह रहे हैं कि आप पकौड़े तलें। और इस क्षेत्र में, क्योंकि मैं इस क्षेत्र की स्थायी निवासी हूँ और मेरा यहीं मायका भी है और ससुराल भी है, कोई मैं पैरासूट प्रत्याशी भी नहीं हूँ, तो मैं ये कहना चाहती हूँ इस क्षेत्र की मुझे भौगोलिक स्थिति ज़मीनी स्तर पर पता है, चाहे इस गौलापार क्षेत्र में अंतर्राज्यीय बस अड्डा जिसकी नींव रखी गई थी, फिर उसको दूसरी जगह शिफ्ट कर दिया गया था। हमारा इंटरनेशनल स्टेडियम अभी इसमें एक भी मैच नहीं कराए गए हैं। और इसके बाद हमारे यहाँ पर क्षेत्र में आईटीआई खुला हुआ है, उसकी अभी शुरुआत नहीं हो पाई है। यहाँ पर चोरगलिया क्षेत्र में नंदौर नदी का द्वारा भूकटान होता है, उसकी सुरक्षा के लिए चेक डैम बनाना। और यहाँ पर हमारा 80 परसेंट क्षेत्र कृषि प्रधान क्षेत्र है, तो उसमें जंगली जानवरों का नुकसान रहता है। और इस हल्द्वानी विकास खंड में चार ग्राम पंचायतों के ग्राम सभा से लगे हुए बोट कट चुके थे, तो वो भी मेरा इसमें प्रयासरत रहेगा।
तो मैम आपको क्या लगता है कि मातृशक्ति का ये जो अपमान है कांग्रेस को कितना भारी पड़ने वाला है यहाँ से?
देखिए, मातृशक्ति जगत जननी है वो, उसको माँ लक्ष्मी के रूप में पूजा जाता है, माँ सरस्वती के रूप में पूजा जाता है और माँ काली के रूप में भी पूजा जाता है। तो मैं हर एक महिला का सम्मान अब मेरे साथ जुड़ा हुआ है और जो मेरा चुनाव निशान है वो मुझे गैस का चूल्हा मिला हुआ है और वो जो महिला का प्रतीक भी है, महिला जो घर की शुरुआत करती है तो रसोई से करती है, तो उसकी हर एक लॉ अब लालकुआं विधानसभा की हर एक महिला उसको विधानसभा पहुंचाएगी।
तो मैम एक तरफ आप देख रहे हैं कि टक्कर कहीं ना कहीं आपको लग रही होगी क्योंकि हरीश रावत जी सामने मैदान में हैं और भी प्रत्याशी हैं बीजेपी से भी, तो क्या लगता है कितने बराबर की टक्कर आपको लग रही है इस वक्त?
देखिए, मैं टक्कर की कहीं पर भी बात नहीं कर रही हूँ, मैं अपने संघर्ष कर रही हूँ। जो मेरा अपमान हुआ है और मैंने जो इस क्षेत्र में कार्य किए हैं, बिंदु खत्ता में अभी पूर्व में आपदा आई थी तो मैंने छः घर छः लोगों को अपनी निजी भूमि दे करके वहाँ पर उनके लिए मकान बनाए जा रहे हैं। कोविड के समय में मैंने अड़सठ सौ परिवारों को राशन बांटा हुआ है। लालकुआं में मालिकाना हक, ओवरब्रिज जैसी कई समस्याएं हैं, उससे मैं वाकिफ़ हूँ। और बरेली रोड का जो इंदिरा नगर का नाला है, वो जब बरसात के समय में इतना भयानक रूप ले लेता है, उसमें जितनी भी गंदगी होती है हमारी बड़ी रोड की किसानों की खेती में जाती है गंदगी, तो उसका उपचार भी सबसे पहले प्राथमिकता है।
हम्म।
और जो यहाँ के स्वास्थ्य केंद्र हैं उसमें हमारी महिलाओं को, जो लोकल में महिलाएं रहती हैं हमारी ग्राम सभा में, तो प्रसव पीड़ा जब होती है तो यहाँ पर कोई ऐसे स्टूडेंट नहीं रहते हैं, अच्छे डॉक्टर्स नहीं है, अल्ट्रासाउंड मशीन होनी चाहिए, एक्सरे होना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मेरी ये जो अति प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र जो ग्राम पंचायतों में बने हैं, इसको भी विकसित करना में मेरा योगदान रहेगा।
हम्म। तो मैम, एक तरफ जब आप देख रही हैं कि कांग्रेस सरकार से पहले आप भी प्रत्याशी रही थी, आपको टिकट मिला तो काफ़ी खुशी की लहर थी, काफ़ी लोग आपके साथ थे, तो मैं जान लेती हूँ कि इस वक्त कितने लोग आपको सपोर्ट कर रहे हैं, कितना समर्थन मिल रहा है?
देखिए, उस पार्टी ने मुझे सम्मान दिया और फिर मुझसे सम्मान ले लिया, और उस अपमान का बदला इस क्षेत्र के युवा, बुजुर्ग और महिलाएं मुझे दे रही हैं।
हम्म। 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 हम्म।
और हर एक महिला ये कह रही है कि, कि sandhya dalakoti का अपमान नहीं है, ये हमारा अपमान है।
हम्म।
तो मुझे अपार जन समर्थन मिल रहा है और मैं इसमें हर बूथ, हर ग्राम पंचायत, हर न्याय पंचायत में जाके कार्य कर रही हूँ।
हम्म। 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 जी। तो मैम, आप जिस तरीके से देख रही है कि यहाँ पर लाल कुआं में काफ़ी समस्या इस वक्त है, तो मैं आपसे जान लेती हूँ कि मुख्य किन चीज़ों पे आप काम करने वाली हैं और युवाओं को और महिलाओं को किस तरीके से आप समर्थन देंगी?
देखिए, बिंदुखत्ता की बात कहूँ तो राजस्व गांव का मुद्दा सबसे पहले, और उसके बगल में हमारी सेंचुरी पेपर मिल है, उसमें हमारे इस क्षेत्र के लालकुआं विधानसभा के स्थायी जो नवयुवक हैं उनको रोजगार मिलना चाहिए।
हम्म। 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 हम्म।
और युवाओं को रोजगार के लिए हमें कई ऐसे प्लेटफॉर्म पर कार्य करेंगे जिससे हमारे क्षेत्र के युवा कार्य कर सकें।
हम्म। हम्म।
और महिलाओं को सशक्त बनाने के लिए हम हमें स्वयं सहायता समूह से जोड़ करके उनके लिए कार्य करने पड़ेंगे।
हम्म। हम्म।
और हमारी जो बुजुर्ग लोग हैं उनके लिए हम लोग को शाम को वॉकिंग करने के लिए, मॉर्निंग वॉक, इवनिंग वॉक करने के लिए पार्कों का भी हम लोग हर ग्राम सभा में ये मतलब विकास कार्य को करूँगी।
हम्म। तो मैम, जब आप कांग्रेस से थी प्रत्याशी तो कहीं ना कहीं देखिए जब पार्टी से आप होते हैं तो चुनौतियां कम भी नज़र आती हैं, लेकिन अभी आप निर्दलीय चुनाव लड़ रही हैं, कितनी चुनौती आप समझ रही है कि आप पार्टी से लड़ती तो कितना आसान होता, अब आप निर्दलीय लड़ रही है तो कैसा माहौल है?
देखिए, जब पार्टी ने सम्मान ही नहीं किया तो मैं उसकी बात क्या कहूँ, लेकिन मैं चुनौती को स्वीकार करते हुए विजय श्री प्राप्त करूँगी।
हम्म।
ये मेरे में संघर्ष करने की शक्ति है।
तो आप मान रही है कि निर्दलीय जिस तरीके से आप चुनाव लड़ रही हैं, लोगों का भरपूर समर्थन मिल रहा है, तो आप कहीं ना कहीं जो है लोगों का समर्थन के साथ विजय प्राप्त करेंगे।
बिल्कुल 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 करेंगे।
तो मैम, मैं आपसे जान लेती हूँ साथ ही बीजेपी के जो वर्तमान में विधायक हैं, इनकी कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो अभी तक धरातल पर कहीं से कहीं तक नहीं दिखाई दी?
देखिए, रोजगार, शिक्षा, स्वास्थ्य, कई चीज़ें ऐसी हैं जिसमें ये खरी नहीं उतर पाई। और हमारे क्षेत्र में जो सबसे बड़ा अभी मुद्दा था वो था हमारे जब आपदा के समय में इस क्षेत्र में आप पूरी खेती खराब हो चुकी थी धान की, तो उसको लोगों का मुआवजा नहीं मिल पाया। एमएसपी की बात कही, उनको उसकी गारंटी नहीं लागू कर पाए। ऐसे किसान, युवा और महंगाई सबसे बड़ा मुद्दा है इस समय यहाँ।
तो मैम, जिस तरीके से आप देख रही हैं कि हरीश रावत एक बहुत ही बड़ा नाम है और पूर्व मुख्यमंत्री हमारे उत्तराखंड के हैं, तो क्या लगता है कि आपके निर्दलीय चुनाव लड़ने का उन्हें नुकसान पहुंचेगा?
देखिए, मैं अपना कारवां आगे बढ़ाने के लिए तैयारी कर रही हूँ और मैं उनका सम्मान करती हूँ। और जिस तरह से मेरा अपमान हुआ है, मैं एक महिला के अपमान की जो बात हुई है उसको लेके उसके सम्मान में इस उत्तराखंड की महिलाओं के सम्मान को लेके आगे बढ़ रही हूँ।
मैम, आखिरी सवाल, जनता को क्या संदेश आप देना चाहती है, क्या कहना चाहती है आप लालकुआं की जनता को?
लालकुआं की जनता, सम्मानित जनता से मैं ये कहना चाहती हूँ, उत्तराखंड देवभूमि है, इसमें नारी की पूजा जिसमें की जाती है और उस नारी का अपमान हुआ है तो जनता देख रही है और उसका मुझे पूरा सहयोग भी मिल रहा है। और मैं ये सहयोग को इस क्षेत्र के जो विकास कार्य हैं रुके हुए हैं उसको पूरा करके दिखाऊंगी। इस
बहुत बहुत शुक्रिया मैम हमसे खास बातचीत।
sandhya जी संघर्ष करो,
हम तुम्हारे साथ हैं।
sandhya जी संघर्ष करो,
हम तुम्हारे साथ हैं। नारी शक्ति का ये अपमान नहीं सहेंगे, नहीं सहेंगे।
तो जिस तरीके से आपने देखा कि हमने इस वक्त बात की sandhya dalakoti जी से और जिस तरीके से वो निर्दलीय चुनाव लड़ रही हैं और वो ये मान रही हैं कि नारी शक्ति का कहीं ना कहीं जहाँ अपमान हुआ है उसका भुगतान जो है कांग्रेस सरकार को करना पड़ सकता है। ऐसे ही राजनीतिक मुद्दों को देखने के लिए आप बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।